चलिए बनाते हैं ऑथेंटिक dal dhokli. इसे हमारे यहाँ chikoli बोलते हैं और बहुत टेस्टी लगती है। तो इसके लिए नॉर्मल जो गेहूं का आटा होता है वो लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक और ज़रा सा हल्दी पाउडर और थोड़े से अजवाइन डाल दिए और इसको पानी से मिला के और एक सेमी टाइट डो बनाना, बहुत नरम नहीं होना चाहिए आटा। और इस तरह से एक आटा लगा लेंगे और उसको थोड़ा सा तेल लगा के थोड़ी देर आधे घंटे पौन घंटे के लिए हम रख देंगे ढक के। ये एक one pot meal है, मतलब बस एक डिश बनाइए और कंप्लीट है, बहुत टेस्टी लगता है, मेरा फेवरेट है। तो अब थोड़ा सा इसका मसाला कूटने के लिए मैं इसमें हरी मिर्च और अदरक, लहसुन और थोड़ा सा हरा धनिया, इन सबको मिला के और कूट लेंगे। बहुत बारीक नहीं, थोड़ा सा ऐसा दरदरा सा पेस्ट जैसा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, मूंगफली का तेल लेते हैं और इसमें राई और जीरा डाल के और बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। जब ये प्याज हल्के से गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएंगे तो फिर इसमें वही जो पिसा हुआ कुटा हुआ मसाला है वो डाल देंगे। फिर धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। हमें हल्दी नमक नहीं डालना क्योंकि हमने दाल पहले से पका के रखी है, तुअर की दाल, उसमें हल्दी नमक डाला हुआ था। अब इसमें यही पकी हुई तुअर दाल डाल देंगे जिसको मैंने मथानी से अच्छे से घोट लिया था, हल्दी नमक मिला हुआ था। और दाल थोड़ी पतली होगी तो ठीक रहेगा क्योंकि हम जब उसमें dal dhokli डालेंगे तो वो बॉईल होता है, गाढ़ी होती है। अब ये जो आटा लगाया था इससे एकदम पतली सी रोटी बेल लेंगे और फिर उसको अपने मनपसंद साइज़ के पीसेस में कट कर लेंगे। इसको आप एक तरह से Indian pasta भी बोल सकते हैं और घर में बना हुआ, कोई मैदा नहीं, कुछ नहीं, और स्वाद इतना अच्छा कि आप बार बार खाने का मन करेगा। देखिए इतना पतला होना चाहिए। और अब ये उबलती हुई दाल में हम डालते जाएंगे। अब इसकी ये पहचान है कि पकेगा कैसे पता चलेगा, तो ये जो dal dhokli है ये ऊपर आने लगेगी, मतलब पकने के बाद, तो समझ जाइए कि ये रेडी है खाने के लिए। बस अब इसमें धनिया पत्ती डालिए, देख लीजिए आपको कितनी गाढ़ी कंसिस्टेंसी चाहिए, उस हिसाब से पानी डाल के बॉईल कर लीजिए और ये इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। और इसको ऊपर से थोड़ा सा बारीक प्याज हम और कच्चा मूंगफली का तेल डाल के, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और बस इसको गरम गरम खाइए। और यदि अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करके अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।